नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। साथियों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट वीडियो। आज की वीडियो में हम बात करेंगे digital Praveshotsav app 2023 लॉगिन कैसे करें, गांव को कैसे जोड़ें, डाटासिंक कैसे करें, नया बालक कैसे जोड़ें, online door to door survey की जो ऑनलाइन जानकारी है वो सारी की सारी हम आपको इस वीडियो में देंगे, तो बने रहिए मेरे साथ। सबसे पहले हम बात करेंगे कि प्ले स्टोर पर हमको जाना है और वहाँ पर सर्च कर लेना है digital प्रवेशोत्सव। यहाँ पर Digitalpraveshouatsav का जो इंटरफेस है वो आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं। एजुकेट गर्ल्स के नाम से ये ऐप आपको मिलेगा, तो आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल हो जाएगा एक मिनट के भीतर भीतर। उसके बाद आप इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद में कुछ सिक्योरिटी स्कैन के लिए बोलेगा तो वो आपको अलाउ कर देने हैं। जैसे यहाँ पर कॉन्टैक्ट एक्सेस के लिए बोल रहा है तो ये अलाउ कर देना है। लोकेशन आपकी मांग रहा है तो लोकेशन आपको अलाउ कर देनी है। उसके बाद में बात आती है इम्पोर्टेंट। यहाँ सबसे पहले उपयोगकर्ता का नाम आ रहा है और पासवर्ड आ रहा है। साथियों, आपका नाम और पासवर्ड आपको डिस्ट्रिक्ट वाइज, ब्लॉक वाइज और जो पंचायत है उसके हिसाब से अलग से अलॉट होंगे, तो इस चीज़ की आप टेंशन न करें। आपको आईडी और पासवर्ड विभाग के द्वारा दे दिए जाएंगे, उससे आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद में यहाँ हमने जो आईडी पासवर्ड है ये एक डेमो के लिए दिखाए गए हैं, इसे हमने लॉगिन किया है प्रोसेस बताने के लिए। उसके बाद में गांव और उपयोगकर्ता का विवरण हमको डालना है, तो यहाँ पर केवल जो डेमो है उसके लिए डाला गया है। यहाँ पर जब हमारे पास आ जाएंगे आईडी पासवर्ड, उसके बाद में सारा का सारा कार्य हमको करना है। उपयोगकर्ता का नाम हमको लिख देना है। उपयोगकर्ता जो अध्यापक है उसका नाम यहाँ आ जाएगा। पद का चयन करेंगे, यहाँ पर आपको ड्रॉप डाउन मेनू मिलेगी, ड्रॉप डाउन मेनू से अपने पद का चयन आप कर लेंगे। मोबाइल नंबर जो आपके शाला दर्पण पर रजिस्टर्ड है वो आप यहाँ भरेंगे। ईमेल आईडी, डाइस कोड आपके विद्यालय के, विद्यालय का नाम आप सेलेक्ट कर लेंगे, राज्य सेलेक्ट कर लेंगे, जिला, खंड और ग्राम का नाम। ये सारे के सारे चयन करने के बाद में जो डेटा डाउनलोड है वो करेंगे और डेटा डाउनलोड होने के बाद में यहाँ पर देखिए ये डेमो के लिए हमने भर के दिखाया है। उसके बाद में सारी डिटेल आप जब भर देंगे तो डेटा डाउनलोड के ऊपर आपको क्लिक करना पड़ेगा। डेटा डाउनलोड के ऊपर आप क्लिक करने के बाद में आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ आपको लिखा मिलेगा मास्टर डेटा सफलतापूर्वक डाउनलोड किया गया है। इसको आपको कर देना है ठीक है। ठीक है करने के बाद में सारा डेटा आपका ऑटोमेटिकली सिस्टम के द्वारा फीड कर दिया जाएगा और आपको केवल और केवल लॉगिन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ये जो रेड कलर का बटन दिया गया है लॉगिन, यहाँ आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में आप कुछ इस प्रकार के इंटरफेस में आ जाएंगे जहाँ पर आपको D to do D to D सर्वेक्षण, इसका मतलब है डोर टू डोर सर्वेक्षण और नामांकन। तो सबसे पहले हमको जो थ्री लाइंस दी गई है कॉर्नर में वहाँ क्लिक कर लेना है। जो थ्री लाइंस है उस पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे हमको निम्न ऑप्शन यहाँ देखने को मिलेंगे। सबसे पहले डेटा डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, डाटासिंक का ऑप्शन मिलेगा, रिपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा, गांव कैसे जोड़ें उसका ऑप्शन मिलेगा और लॉग आउट कैसे करें उसका ऑप्शन मिलेगा। तो सबसे पहले हम बताएंगे डेटा डाउनलोड के बारे में, उसके बाद में सिंक, रिपोर्ट, गांव जोड़ें और लॉग आउट होने से पहले हमको बालक किस प्रकार से जोड़ना है वो सारी की सारी प्रोसेस हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं डेटा डाउनलोड कैसे करें। तो यहाँ पर जो डेटा डाउनलोड वाला ऑप्शन है उसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे। उसके ऊपर क्लिक करते ही आपका जो डेटा है वो डाउनलोड हो जाएगा। ध्यान आपको ये रखना है कि आपको सही इंटरनेट कनेक्शन में रहना है। यदि आप इंटरनेट कनेक्शन में नहीं रहते हैं तो डेटा डाउनलोड आपका नहीं हो पाएगा। तो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें, ऐसे क्षेत्र में न जाएं जहां पर नेट नहीं आता हो। तो जो डेटा है वो आप डाउनलोड करने के बाद में इसके ऊपर आप ठीक है पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद में हम बात करते हैं डाटासिंक की। तो डाटासिंक जो डेटा हमने डाउनलोड किया है और हम उसको दोबारा से अपलोड करना चाहते हैं उसके लिए डाटासिंक काम में आता है। तो उसके लिए डाटासिंक हम काम में लेंगे। रिपोर्ट के लिए हमको अब तक कितने बालक बालिकाओं का सर्वे किया है इसकी रिपोर्ट जैसे यहाँ पर आप डेमो के लिए देख पा रहे हो, जो फॉर्म का नाम है, कुल है, अपलोड और लंबित, ये सारा का सारा रिकॉर्ड आप देख पा रहे हैं। यहाँ से आपको जो पूरी की पूरी रिपोर्ट है वो मिलेगी। हाउस होल्ड कितने का किया है, बच्चे कितने हैं, नामांकन कितने का हुआ है, ये सारी की सारी चीज़ें आपको रिपोर्ट में देखने को मिलेगी। उसके बाद में आप देख रहे हैं गांव जोड़े का ऑप्शन आ रहा है। तो अब हम आप बात करते हैं गांव जोड़ें किस प्रकार से जोड़ेंगे गांव को।
यहाँ पर जो तीन लाइन है उस पर हम क्लिक करेंगे, गांव जोड़े पे हम क्लिक करेंगे। गांव जोड़े पे क्लिक करने के बाद में हमको ड्रॉप डाउन मेनू मिलेगी। आपका जो डाटा है, नेट है, वो सही प्रकार से कार्य करना चाहिए, तो हमको कोई भी दिक्कत इस ऐप में नहीं आने वाली है। सबसे पहले राज्य है उसका चयन कर लेंगे, जिले का चयन कर लेंगे, जो अपना खंड है उसका चयन कर लेंगे और जो ग्राम का नाम है उसका चयन कर लेंगे और हम जो गांव जोड़े बटन है उस पर हम क्लिक कर लेंगे। यदि गलती से कोई दूसरा गांव जुड़ गया है तो गांव मिटाओ के नाम पे हम क्लिक कर लेंगे और गांव सारा का सारा वहां से मिट जाएगा। जैसे यहाँ मैंने डेमो के लिए ये गांव जोड़े का चयन किया है, तो ये आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ग्राम का नाम चयन कर लेंगे और गांव जोड़े पे हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद में गांव जोड़े के बाद में क्लिक करने के बाद में सारा का सारा जो डाटा है वो डाउनलोड हो जाएगा उस ग्राम का जो कि ऑनलाइन पहले से फीड है। ठीक है के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में यदि आप बीच में लॉग आउट करना चाहते हैं तो लॉग आउट कर लॉग आउट करने के लिए आपसे पूछेगा यदि आप लॉग आउट होना चाहते हैं कि नहीं है, तो आप ये हाँ और नहीं के ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद में हम बात करेंगे डोर टू डोर सर्वे की, कि हमको सर्वे किस प्रकार से करना है प्रत्येक गांव में जाके। सबसे पहले जो घर है, हम मान लेते हैं कि कोई गांव हमको अलॉट हुआ, ढाणी हमको अलॉट हुई, उसमें हम चले गए और वहाँ पर जाके हम सबसे पहले जो काम करेंगे वो नया घर जोड़ने का काम करेंगे। तो यहाँ पर जो मान लीजिए यहाँ पर जो पंचायत है, गांव है, वो आ जाएगा। उसके बाद में हाउस होल्ड नंबर से खोलें। हाउस होल्ड नंबर से हमको खोलने पर ये जो गया घर है वो हमको जोड़ने को मिलेगा। तो यहाँ पर हमको हाउस होल्ड नंबर डाल देंगे और एक नया घर जोड़ेंगे। उसके बाद में जो नया ऑप्शन हमारे सामने खुलेगा, मोहल्ला और फली का नाम लिखे, मकान संख्या दर्ज करें और क्या इस घर में जीरो से अठारह वर्ष के आयु के जो बच्चे हैं वो है या नहीं है। यहाँ पर हमको ध्यान ये रखना है, मोहल्ले या फला का नाम लिख देना है। अब मकान संख्या हमको किसमें दर्ज करना है, मान लेते हैं कि एक ढाणी में या एक गांव में हमारी पांच टीमें कार्य कर रही है, तो हमको सबसे पहले यदि हमारा नंबर ए टीम में है तो हमको सबसे पहले यहाँ ए वन दर्ज कर देना है। ए वन दर्ज करने के बाद में आप देखेंगे कि क्या इस घर में जीरो से अठारह वर्ष के आयु के कोई बालक बालिका है। यदि नहीं है तो आप इसको नहीं पे क्लिक कर देंगे और इसको सहेजे पे क्लिक कर देंगे। तो इसमें जो मकान आप जोड़ेंगे उसमें कोई भी बालक या बालिका आपको जीरो से अठारह के बीच का नहीं मिला। यदि कोई बालक बालिका आपको मिलता है तो आप हाँ के ऊपर क्लिक करेंगे। हाँ पे क्लिक करने के बाद में जो ऑप्शन यहाँ पर देखिए, जो डेमो के लिए राजपूत मोहल्ला दिखाया गया है वो आप देख सकते हैं। मकान संख्या जो दिखाई गई है वो भी आप देख सकते हैं किस तरीके से मकान संख्या डी वन डी टू के नाम से दिखाई गई है। मकान संख्या यहाँ ए वन ए टू के नाम से भी दिखाई गई है। तो यहाँ पर जीरो से अठारह वर्ष के बालक बालिका में यस और नो करना है। यदि यस और नो के ऊपर क्लिक करने के बाद में आप सहेजे पे क्लिक करते हैं तो आपका जो डेटा है वो सफलतापूर्वक सहेजा जाएगा और ठीक है के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर नया घर जोड़ने की बात आती है तो नया घर में जो हमारा हाउस होल्ड number A one जो हमने डाला था वो हमारा नया घर जुड़ चुका है, उसमें ए वन नंबर हमने जोड़ लिया है। अभी पिता का नाम और बच्चों की संख्या हमने ऐड नहीं की है क्योंकि ये केवल और केवल डेमो वीडियो है। तो यदि हम पिता और बच्चे का नाम यहाँ जोड़ते तो बच्चे का नाम यहाँ शो कर देते। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं आगे डिलीट का भी ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ से हम डिलीट भी कर सकते हैं। उसके बाद में यदि डायरेक्ट बंद करना चाहें तो नीचे आपको बंद करने का टैब है वो मिल जाता है। उसके बाद में दूसरा जो ऑप्शन है हमारे पास कि मान लेते हैं कि जीरो से अठारह वर्ष के आयु के बालक बालिका आपको घर में मिलते हैं, दूसरे घर में आप जा रहे हैं, तो यहाँ दूसरे घर को हम नाम दे देते हैं ए टू, और इस घर में जीरो से अठारह वर्ष के बालक बालिका है तो यहाँ पर हम हाँ पे क्लिक कर देंगे। हाँ पे क्लिक करने के बाद में सबसे पहले बच्चे की माता या फिर महिला अभिभावक जो मिलती है हमको, उसका नाम हमको लिखना है। माता या महिला अभिभावक का रिश्ता क्या है बालक से वो हमको लिखना है। बच्चे के पिता पुरुष अभिभावक संरक्षक का नाम हमको लिख देना है। पिता या पुरुष का जो रिश्ता है वो लिख देना है। मोबाइल नंबर हमको डाल देना है। अब देखिए ये डेमो के लिए हमने आपको भर के दिखाया है, तो ये आप यहाँ से देख पा रहे हैं। धर्म क्या है, धर्म लिख देना है। ड्रॉप डाउन मेनू आपको मिलेगी, बिल्कुल निश्चिंत होकर आप इस ऐप को काम में ले सकते हैं। यहाँ पर मोबाइल नंबर भी डाल के बताए गए हैं, ये आप देख पा रहे हैं मेरी स्क्रीन पे। यहाँ पर देखिए धर्म का चयन करने के बाद में जो ऑप्शन आए हैं वो कुछ इस प्रकार से है कि चयन करें हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, सिख, बौद्ध, जैन या अन्य, या फिर जो भी अभिभावक है, गांव वाले हैं, एक्स वाई जेड जो भी है, बताने की इच्छा नहीं है तो वो भी आप ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद में सामाजिक वर्ग, उसमें भी यही सारे के सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे, S C S T O B C, सामान्य अल्पसंख्यक, एस बी सी, या फिर बताने की इच्छा नहीं है। तो इतनी सारी की सारी चीज़ करने के बाद में हमको एक नया ऑप्शन मिलता है, बच्चा जोड़े, प्लस का निशान हमको मिल रहा है, तो प्लस के निशान पे हम क्लिक कर देते हैं और सहेजे पे हमको क्लिक कर देना है।
सहेजे पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो हाउस होल्ड नंबर है वो दो आ जाएगा, पिता का नाम आ जाएगा। यहाँ पर हमको बच्चे का नाम लिख देना है। बच्चे का नाम लिखेंगे, बच्चे का लिंग चुनेंगे, महिला है या पुरुष है। तो क्या बच्चे की जन्मतिथि वहाँ पर उपलब्ध है? यदि हाँ और ना। उसके बाद में यहाँ डेमो के लिए मैं नाम लिख के बता दिया है और बच्चे का लिंग यहाँ चुन लिया है, जन्मतिथि भी चुन ली है। उसके बाद में यदि जन्मतिथि उपलब्ध है तो जन्मतिथि आपको कैलेंडर से चुन के भर देनी है, अदरवाइज जन्मतिथि उपलब्ध नहीं है तो आपको बालक बालिका की आयु यहाँ देनी है। आयु यहाँ ऑटोमेटिक फीड कर लेगा यदि जन्मतिथि आप भरेंगे तो। यदि आप जन्मतिथि नहीं भरेंगे तो आपको आयु भरनी पड़ेगी। यहाँ पर दूसरी बात है, शैक्षणिक स्थिति क्या है बालक की, वो यहाँ पर आपको चयन करना है। विशेष ध्यान देने योग्य C W S N, sorry यहाँ पर केवल विशेष ध्यान देने योग्य परिवारों की बात हो रही है तो परिवार का यहाँ हमको चयन कर लेना है। C W S N option इसके नीचे है तो उसका भी हमको चयन कर लेना है। यहाँ पर शैक्षणिक स्थिति में आप देख सकते हैं, जैसा कि हमने आपको पहले वीडियो में भी बताया है, नामांकित ड्रॉप आउट और अनामांकित पहले भी तो शिक्षक साथी है वो सर्वे करते आए हैं, तो लगभग ये तीन ही कंडीशन बनती है। तो इनमें से जो सूटेबल हो, जो बालक के लागू होती हो, वो हम यहाँ कर लेंगे। उसके बाद में यदि विशेष आवश्यकता वाला बच्चा है तो उसकी जो विशेष आवश्यकता की कैटेगरी है वो हम यहाँ चयन कर लेंगे। उसके बाद में जो आयु है उसका हम यहाँ दर्ज कर देंगे। तो यहाँ पर सारे के सारी जो डिटेल है वो ऐड हो चुकी है और यहाँ पर बच्चा जोड़े, यदि इसके अलावा और बालक बालिका मिलती है अठारह साल से नीचे, जीरो से लेकर अठारह साल के, तो उसको जोड़ना है तो उसको यहाँ बच्चा जोड़े के ऊपर हम क्लिक करके दोबारा से वो की वो डिटेल भर के हम यहाँ बालक को जोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो पहली बालिका हमने जोड़ी थी उसका कुछ रिकॉर्ड इस प्रकार से आएगा। यदि हम उसको डिलीट करना चाहते हैं तो आगे डिलीट का ऑप्शन भी मौजूद है। तो यहाँ पर देखिए जो पंचायत जिस गांव में हम गए थे उसका हाउस होल्ड नंबर हमने डाला था ए वन। ए वन में हमारे पास कुछ नहीं मिला था, ये केवल डेमो वीडियो है। उसके बाद में ए टू में हम गए थे, यहाँ वहाँ पर एक अभिभावक मिले थे जिनके बच्चे की संख्या एक थी, जीरो से अट्ठारह के सामने, वो आपको इस प्रकार से शो होगी। यदि आप यहाँ से बंद करना चाहते हैं तो बंद भी कर सकते हैं। उसके बाद में क्या आप वाकई एच वन का ए को मिटाना चाहते हैं? यदि आप डिलीट करना चाहते हो तो आपको इस प्रकार के ऑप्शन देखने को मिलेंगे।
तो साथियों यहाँ मैंने आपको शुरू से लॉगिन से लेके बच्चा हम कैसे जोड़ेंगे प्रवेशोत्सव में नामांकन बढ़ाने के लिए सारी की सारी डिटेल आपको बताई, जैसा कि स्क्रीनशॉट के माध्यम से। साथियों वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने साथियों के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि अभी प्रवेशोत्सव है लागू होने वाला है, आदेश निकलने वाले हैं, जैसा कि शिक्षक साथी सभी जानते हैं।